नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज फिर एक नई वीडियो के साथ में। और दोस्तों आप देख सकते हैं मौसम जो है रंग बदल गया है, घटा आ गई है पूरी और हवा काफ़ी तेज़ चल रही है। तो जिन भाइयों का मन गन्ना बोने का है या मतलब <clears throat> वो बुआई की तैयारी में है, बीज बाज कहीं से ला रहे हैं, तो वो दोस्तों अपने खेतों में खूड़ निकाल लें। खूड़ निकाल के छोड़ दें कि कभी बारिश आ जा फिर ट्रैक्टर नहीं बढ़ता, क्योंकि खेतों में भान ज़्यादा हो जाता है। ये देख सकते हैं हमने भी शाम के समय खूड़ निकाल दिए थे। इसमें क्या बेनिफिट होगा कि अगर बारिश भी पड़ेगी काफ़ी तेज़ तो आप इसमें बुआई कर सकते हैं अगर आपका बीज तैयार है। वैसे तो अभी दो चार दिन रुके, हमें तो इसलिए बोना पड़ा दोस्तों क्योंकि हमने तो एक दो वैरायटी जैसे मिली, हमें लोगों ने फ़ोन करा तो हमने उनसे वैरायटी नहीं ले ली, और अगर हम आठ दस दिन लेट कर देते तो वो वैरायटी शायद हमें ना मिल पाती। तो इसलिए हमने तो इस बार जल्दी बुआई की शुरुआत करी। वैसा हम हमेशा आठ दस मार्च से बाद में ही गन्ने की बुआई करते हैं, क्योंकि इतने मौसम के जो बारिश वारिश का नाटक सा चलता रहा है ये सब ख़त्म हो जावे। लेकिन पिछली बार भी आपने हमारी वीडियो के माध्यम से देखा था कि हमने जब बुआई करी थी सत्रह अट्ठारह मार्च के आसपास तो बहुत तेज़ बारिश आ गई थी। फिर हमें रास्ते वाले खेत में, मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ, वो जो परला खेत है उसमें जिसमें तेरह दो सौ पैंतीस की बुआई की थी, वो वहाँ जो था उसमें फावड़े से बुआई कर रही थी और बहुत मेहनत उसमें ज़्यादा हो गई थी। लेकिन अगर हम उस बात का हमें एक सबक मिला कि अगर हम इस खेत में ट्रैक्टर से खोड़ निकाल देते, जैसे मुझे बीज लेने बाहर जाना पड़ा था तो भाई भी निकाल देते अगर खोड़, तो हमारी वो मेहनत बच जाती, हम आते ही उसमें बुआई कर देते। दो दिन के बाद में खोड़ का पानी ख़त्म हो जाता तो उसमें बुआई हो जाती। लेकिन तजुर्बा जो है दोस्तों करते करते ही होगा। अब ये देख सकते हैं ये तीसरी बार की हमने पोगे छोड़ दिए, ये देख लो काफ़ी अच्छे खूड लगने शुरू हो गए। ये सारा गन्ना जो है बयालीस इंच का है और इस बार जो है चौवन पचपन इंच की बुआई करेंगे। परली तरफ जो बुआई कर रहे हैं मैं एक बार यहाँ से भी दिखा दूँ, ये बयालीस इंची जो है इसमें ट्रैक्टर नहीं चलता, छोटा ट्रैक्टर नहीं चलने का, तो इस बार जो है थोड़ा चौवन इंच पर कर रहे हैं। चौवन इंच वाले दोस्तों ये हैं, यहाँ आप देख सकते हैं इनमें जो है कई वैरायटी बोई है अलग अलग बीज की, ये देख सकते हैं। चौवन इंच पे हमारा छोटा ट्रैक्टर चल जाएगा। वैसा हम इस वाली क्यारी में तो सब्जी वगैरह लगवा देंगे, ये देख लो आप। लेकिन इसी बात का ध्यान रखें आप कि अगर मौसम इस तरह का हो रहा है तो आप तुरंत बीज तैयार है तो अपना बीज कटवा के अलग से तैयार रखें, लेकिन खेत की तैयारी जो है लेजर वगैरह का खोड़ पहले निकाल दें, क्योंकि फिर बारिश में नुकसान नहीं होता। और अगर आपने अभी बीज की तैयारी नहीं करी है कुछ भी तो भैया अभी पाँच चार दिन आप मौसम का रुख देखो मौसम कैसा रंग बदल रहा। मेरी बात से सहमत हो तो दोस्तों वीडियो को शेयर करें। नमस्कार।